दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हो, उसके अंदर आप instagram यूज़ करते हो और instagram पर आपको प्रॉब्लम आ रही है, जब भी आप अपने instagram को ओपन करने का ट्राई करते हैं तो आपका instagram जो है ओपन नहीं कर पाते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अगर आप अपने instagram को ओपन करते हैं तो सिर्फ यहाँ पर आकर स्टक हो जाता है, ओपन नहीं हो पाता है आपका instagram प्रॉपर। तो यहाँ पर ये स्क्रीन आपको दिखाता रहता है और आप वेट करते रहते हैं कि कब ये ओपन होगा। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम एज it is बनी हुई है तो आज की वीडियो में आपको क्या करना है मैं आप डिटेल में बताने वाला हूं, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर मैं आपको तीन प्रॉपर ट्रिक बताने वाला हूँ, उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपकी इस प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुई या नहीं हुई। तो इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना होगा। सबसे पहला काम तो सिंपल है, आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद instagram को सर्च करना है। तो यहाँ पर अपने इंटरनेट से कनेक्ट हो जाते हैं, पहले वाईफाई से कनेक्ट हो जाता हूँ। तो वाईफाई जैसे कनेक्ट हो गया, उसके बाद यहाँ पर आपको अपने प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको instagram को सर्च कर लेना गाइस। जैसे ही आप instagram को सर्च करेंगे आपको यहाँ पर दिखाएगा, अपडेट दिखा रहा है आपको instagram का, तो आपको instagram को अपडेट ज़रूर कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मुझे instagram का अपडेट आया है। अगर मैं इसको अपडेट नहीं करूंगा तो मुझे टेक्निकल इशू की वजह से आप प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, तो इसको अप टू डेट कर लेना है। मैं इसको अपडेट पर लगा देता हूँ। जैसे ही मेरा instagram अपडेट हो जाएगा आप देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर मुझे इसको अपडेट कर लेना है गाइज। अगर आपको भी अपडेट आया है तो मेक श्योर आप अपडेट कर लें। तो अपडेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला काम आपको यही करना है। Then उसका, उसके बाद सेकंड काम आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करना है। तो अपने मोबाइल को आप रिस्टार्ट कर लीजिएगा। आप देख लीजिएगा कहाँ पर आपको रिस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। जब आप अपना पावर बटन दबाएंगे तो आपको रिस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो वहाँ से आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर सकते हैं। रीसेट नहीं करना है, रिस्टार्ट करना है। अगर आप हार्ड रीसेट करेंगे तो आपका डाटा वगैरह उड़ जाएगा, तो सिर्फ रिस्टार्ट कर लीजिएगा, या फिर आप एक बार ऑन ऑफ करके भी देख सकते हैं, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर प्रॉब्लम एज it is फिर भी बनी रहती है तो फाइनली एक काम आप कर लीजिएगा, किसी भी ब्राउज़र को ओपन करिएगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। तो आपके मोबाइल में जो भी ब्राउज़र है उसको ओपन करिएगा और यहाँ पर लिखिएगा instagram old version APK, ये आपको सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर ये वेबसाइट है सबसे ऊपर, ये आप वेबसाइट देख सकते हैं। यहाँ पर इसको ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर सभी instagram के वर्जन्स आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, नीचे आपको ओल्ड वर्जन्स देखने को मिलेंगे। आपको लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर इंस्टॉल नहीं करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं डेट वाइज सभी वर्जन्स यहाँ पर दिए हुए हैं, अप्रैल फोर का, अप्रैल फाइव का। तो आप जो है जो डेट है उससे एक दो दिन पुराना या हफ्ते पुराना कोई भी वर्जन उठाकर उसको इंस्टॉल करके देख सकते हैं। आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, instagram आपको ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा।
एक दो दिन के लिए आप पुराना वर्जन यूज़ करके देख लीजिएगा, प्रॉब्लम आपकी हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care, love you all.